नमस्कार, मैं आपके साथ कहकशा और आप देख रहे हैं पीआरबी। आज यानी कि 8 अक्टूबर को हरियाणा और jammukashmir के चुनाव के रिजल्ट सामने आ रहे हैं। हर टीवी चैनल अपने अपने रुझान दिखा रहा है और इन रुझानों में कभी कांग्रेस तो कभी बीजेपी आगे बताई जा रही है। हालांकि हमने आपको दिखाया कि किस तरीके से कांग्रेस सुबह से बढ़त बनाए हुए थी हरियाणा में, लेकिन जब बैलेट पेपर की गिनती खत्म हुई और ईवीएम की गिनती शुरू हुई, उसके बाद सारा खेल ही पलट गया है। जी हां, हर तरह से बीजेपी अब आगे दिखाई जा रही है। आपको बता दें कि बीजेपी हमेशा से जो कारनामे करते आई है, इस बार हरियाणा में भी बीजेपी ने कुछ ऐसा ही कारनामा कर दिया है। जहां कांग्रेस पार्टी सुबह से बढ़त बनाए हुए थी, हरियाणा में हर तरह से कांग्रेस जीतती हुई नजर आ रही थी, लेकिन जैसे ही बैलेट पेपर की गिनती खत्म हुई, ईवीएम की गिनती शुरू हुई, तो ईवीएम ने अपना काम करना भी शुरू कर दिया। हमेशा से आपने देखा होगा कि भारतीय जनता पार्टी किस तरीके से धांधली के आरोप में कई बार विपक्ष के सामने घिरती हुई नजर आई है और इस बार फिर से हरियाणा में जो नतीजों में बदलाव आया है, ऐसे में कांग्रेस एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी पर और ईवीएम पर धांधली का आरोप लगा रही है। तमाम ट्वीट निकलकर सामने आए हैं, तमाम कांग्रेस के नेता हैं जो बयानबाजी कर रहे हैं और इन बयानबाजी में साफ तौर पर कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी ने एक बार फिर घोटाले से धांधली करके, वोटों की चोरी करके अपने आप को जिताया है। हरियाणा में जिस तरीके का प्रदर्शन कांग्रेस पार्टी का सुबह से दिखाया जा रहा था और अचानक से जो रुझान में तब्दीली आई है, जो रुझान में बदलाव आया है, वो सभी के लिए चौंकाने वाला रहा है। और चौंकाने वाला क्यों रहे भी ना, क्योंकि जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी, अ, हरियाणा में काम करती आई है, वहां की सड़कें, गड्ढे, रोजगार, बेरोजगारी, हर तरीके से आपने देखा होगा कि हरियाणा में विकास के नाम पर कुछ नहीं हुआ है। कहा जा रहा था कि इस बार हरियाणा से सुपड़ा साफ होने वाला है बीजेपी का। बीजेपी को भी कहीं ना कहीं ये लग रहा था कि उनका सुपड़ा इस बार हरियाणा से साफ हो जाएगा, क्योंकि जिस तरीके से रैलियों में, अ, जो प्रदर्शन कार्यकर्ताओं के रहे, जिस तरीके से, अ, जो आपने देखा होगा ब-, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है रैलियां भी कम करी उन्होंने, उनके चेहरे पर मायूसी भी नजर आई और ये तय था कि इस बार हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी का खाता नहीं खुलेगा। लेकिन आपने देखा होगा कि हरियाणा के सीएम नायब सिंह ने जिस तरीके का बयान आज से दो दिन पहले दिया था, वो अब इसी ओर इशारा कर रहा है कि भैया भारतीय जनता पार्टी ने जब ये भांप लिया कि हमारी सरकार नहीं बनने वाली है, इसके बाद देख लीजिए उन्होंने किस तरीके का पैतरा अपनाया, क्योंकि नायाब सिंह ने अपने मुंह से ये बात कही है। नायाब सिंह का आप वीडियो भी सुन लीजिएगा, उसमें वो कहते हुए भी नजर आ रहे हैं कि भैया इस बार भारतीय जनता पार्टी जो है हरियाणा में फिर से आने वाली है, पूर्ण बहुमत से आने वाली है, क्योंकि हमने सारी व्यवस्था कर रखी है, आप चिंता मत कीजिए। तो ये कौन सी व्यवस्था है जो नायाब सिंह ने हरियाणा में की थी, जो बैलेट पेपर में नहीं कर पाए लेकिन ईवीएम में कर डाली। और ईवीएम को लेकर तो कोई ये पहली बार नहीं है जब ऐसा सवाल उठ रहा है कि ईवीएम में धांधली होगी। हमेशा से ईवीएम में धांधली को लेकर सवाल उठते रहे हैं और ये तक कहा गया है कि ईवीएम हैक हो सकती है। इसको लेकर देख लीजिए एलन मस्क तक इस बात से राजी हैं कि ईवीएम में गड़बड़ी हो सकती है, बहुत आसानी से हो सकती है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी इसको हमेशा नकारती रही है। आपको एक एक करके देख लीजिए, ट्वीट दिखाएंगे कि किस तरीके से धांधली हुई है। कहा जा रहा है कि हरियाणा में फिर से वोटिंग होनी चाहिए, क्योंकि जिस तरीके की हरकत भारतीय जनता पार्टी ने की है, ऐसे में कांग्रेस इससे बिल्कुल संतुष्ट नहीं है। यहाँ देख लीजिए, नाना पटोले जो है महाराष्ट्र में कांग्रेस अध्यक्ष हैं, उन्होंने कहा है कि दाल में कुछ काला है। जी हाँ, हरियाणा चुनाव नतीजों पर महाराष्ट्र कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले ने यह बयान दिया है और कहा है कि दाल में कुछ काला है। और वाकई दाल में कुछ काला है, ये बिल्कुल सही बात कहीं ना कहीं लग रही है, क्योंकि जिस तरीके से नायाब सिंह बेहद कॉन्फिडेंस में कह रहे थे कि हमने व्यवस्था कर रखी है, आप चिंता मत कीजिए, तो उनकी व्यवस्था अब कहीं ना कहीं साफ नजर भी आ रही है कि कौन सी व्यवस्था नायाब सिंह ने की हुई है। देख लीजिए, इसको लेकर ट्वीट भी आया है, कृष्णाकांत करके हैं जर्नलिस्ट, इन्होंने लिखा है कि nayab singh saini ने कल कहा था कि उन्होंने सारे इंतजाम कर लिए हैं और बीजेपी ही जीतेगी। रुझानों में जो बाजी पलटी है, क्या वह उसी इंतजाम का नतीजा है? चुनाव काउंटिंग में सरकार कौन से इंतजाम करती है, ईवीएम या चुनाव आयोग? nayab singh saini ने क्या इंतजाम किया है? तो देख लीजिए, सवाल खड़े हो रहे हैं कि nayab singh saini ने जो बात कही थी, जो इंतजाम की बात वो कह रहे थे मीडिया के सामने, क्या वो इंतजाम यही था कि उन्होंने पूरा इंतजाम कर लिया है, चुनाव आयोग में उन्होंने इंतजाम किया है या ईवीएम में किया है, ये उन्हें अब बताना पड़ेगा। हालांकि जिस तरीके से चुनाव के जो नतीजे आ रहे थे, जो पलटे हैं, वो इसी ओर इशारा कर रहे हैं कि इनके जो बयान था जो नायाब सिंह का, वो कहीं ना कहीं इसी इंतजाम की बात कर रहे थे। आगे देख लीजिए आप, जैकी यादव ने लिखा है कि इतना सब कैसे बदल सकता है, मैं अब तक सदमे में हूं, ये सब समझ ही नहीं आ रहा। पत्रकार जमीन पर थे, उन्हें सब पता होता है। अब अगर कोई कहे कि जाट गैर जाट हो गया तो ये बताओ, किसी एक पत्रकार ने तो ये महसूस किया होगा, मगर पहले तो किसी ने भी नहीं बोला। सारे एग्जिट पोल कांग्रेस को दिखा रहे थे, सारे पत्रकार कांग्रेस को दिखा रहे थे, सारे नेता कांग्रेस को बता रहे थे। शुरुआती रुझानों में कांग्रेस को प्रचंड जीत दिखाई जा रही थी, फिर अचानक से ऐसा क्या हुआ? देख लीजिए, कांग्रेस सतहत्तर पे चल रही थी, बीजेपी आठ पे, सुबह की बात है।
न्यूज़ 24 के ये रुझान है, पवन खेड़ा से बातचीत चल रही है। तो यहाँ जैकी यादव ने देख लीजिए लिखा हुआ है, सवाल खड़ा करते हुए लिखा हुआ है कि जब हर जगह कांग्रेस की लहर थी, पत्रकार जो जमीनी हकीकत दिखाते हैं, जो जमीन पर जाकर ग्राउंड रिपोर्टिंग करते हैं, जनता के बीच जाते हैं, उनसे बातचीत करते हैं और उनकी राय मशवरे के बाद ही ये रुझान सामने लेकर आते हैं और बताते हैं कि किस तरीके से किसकी लहर चल रही है, इस बार जनता किसको लाना चाहती है। हर जगह कांग्रेस की बातें चल रही थी, हर जगह सुबह भी कांग्रेस आगे चल रही थी, लेकिन अचानक ऐसा क्या हो जाता है कि जो ये नतीजे हैं इनमें इतना बड़ा फेर बदल हो जाता है, नतीजों में इतने बड़ा जो है बदलाव आ जाता है, ये कैसे हो सकता है? तो हर कोई इसको लेकर जो है काफी ज्यादा हैरान है, काफी ज्यादा जो है शौक में है कि आखिर ऐसा क्या हुआ जो नतीजों में इतना बड़ा बदलाव आया है। इसके अलावा पवन खेड़ा भी ऐसे ही सवाल खड़े कर रहे हैं। जयराम रमेश की हमने आपको बात बताई थी, आ, देख लीजिए पवन खेड़ा क्या कुछ कह रहे हैं, इन्होंने लिखा हुआ है, एएनआई से बात की है और उसमें कहा गया है कि कांग्रेस नेता पवन खेड़ा ने कहा कि ऐसा पहली बार हो रहा है कि चैनल अपने रिपोर्टर के आंकड़े नहीं बल्कि चुनाव आयोग के आंकड़े दिखा रहे हैं और चुनाव आयोग के आंकड़े चार या पांचवें राउंड के हैं, जबकि हमारे कंट्रोल रूम से ग्यारह बारह राउंड के आंकड़े आ चुके हैं। चार राउंड के बाद विनेश फोगाट को पीछे दिखाया गया, लेकिन नौ राउंड के बाद वो बावन सौ वोटों से आगे हैं। आंकड़ों में इस अंतर को लेकर हमारे महासचिव जयराम रमेश ने ट्वीट कर चुनाव आयोग से पूछा है कि स्थानीय प्रशासन पर दबाव बनाने की ये क्या कोशिश है। हम चुनाव आयोग से इस पर तुरंत कार्रवाई करने और रुझानों को अपडेट करने की मांग कर रहे हैं। तो देख लीजिए पवन खेड़ा का भी ये कहना है कि किस तरीके से जो रुझान में तब्दीली आई है, जो चुनाव आयोग है ग्यारह बारह राउंड के जो नतीजे हैं वो अपडेट ही नहीं कर रहे हैं, चार पांच राउंड के नतीजे जो हैं वो अपनी वेबसाइट पर डाल रहे हैं और इसकी बात हम पहली वीडियो में भी कर चुके हैं। इसके अलावा देख लीजिए यूजर्स हैं जो वो भी इस तरीके के सवाल उठा रहे हैं। अनिल जो है, अनिल यादव, उन्होंने लिखा हुआ है कि पोस्टल बैलेट की गिनती के बाद कांग्रेस दो तिहाई बहुमत की ओर बढ़ रही थी, लेकिन जैसे ही ईवीएम से गिनती शुरू हुई हमेशा की तरह बीजेपी जीतने लगी। तो देख लीजिए कि बीजेपी ने फिर से अपना काम शुरू कर दिया। यूजर्स भी समझ गए हैं, जो कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, सबको समझ में आ गया है कि जब पोस्टल बैलेट की गिनती हो रही थी तब सब कुछ सही चल रहा था, लेकिन जैसे ही ईवीएम की गिनती शुरू हुई ईवीएम ने और बीजेपी ने अपना काम करना शुरू कर दिया। ईवीएम को लेकर हमेशा से सवाल उठते आए हैं, लेकिन कभी भी ईवीएम को बदलने के लिए बैलेट पेपर से चुनाव करने के लिए भारतीय जनता पार्टी राजी नहीं हुई है। और क्यों नहीं राजी हुई है इसका उदाहरण आप यहाँ देख सकते हैं हरियाणा चुनाव में। अब देख लीजिए एलन मस्क की मैंने आपको शुरुआत में बात बताई थी कि वो भी कह रहे हैं कि किस तरीके से ये खतरनाक है, ईवीएम लोकतंत्र के लिए खतरनाक है। जैकी यादव ने बाकायदा देख लीजिए लिखा हुआ है कि एलन मस्क सदी के सबसे बुद्धिमान और जीनियस व्यक्तियों में से एक है। एलन मस्क जो भी कहते हैं उसके पीछे कोई आधार होता है।
एलन मस्क ने 15 जून 2024 को कहा था कि हमें ईवीएम्स को खत्म कर देना चाहिए क्योंकि इसे इंसानों द्वारा या एआई द्वारा हैक किए जाने का रिस्क है। हालांकि ये रिस्क छोटा है मगर फिर भी बहुत ज्यादा है। मैं एलन मस्क की बात से सहमत हूँ, हमें टेक्नोलॉजी का टी भी नहीं पता, जबकि वह व्यक्ति टेक्नोलॉजी का मास्टर है। तो टेक्नोलॉजी का मास्टर एलन मस्क, बुद्धिजीवी, काफी जीनियस। तो एलन मस्क तक इस बात से सहमत हैं कि एआई द्वारा और इंसानों द्वारा ईवीएम को हैक किया जा सकता है और और ईवीएम हैक हो रही है, ये हरियाणा के इन नतीजों में पता चल गया है। जो रुझान सुबह से कांग्रेस के पाले में जा रहे थे वो अचानक से बीजेपी के पाले में कैसे जा सकते हैं जब ईवीएम की गिनती शुरू होती है, कैसे वोटों की चोरी की गई है, यहाँ ये साफ दिखाई दे रहा है। इसको लेकर देख लीजिए कांग्रेस काफी गुस्सा जो है गुस्सा बयां कर रही है अपना, और किस तरीके से पवन खेड़ा हो, जयराम रमेश हो, जेबा खान हो, हर तरीके से देख लीजिए साफ तौर पे कहा जा रहा है कि हरियाणा में इस बार किस तरीके की धांधली भारतीय जनता पार्टी ने की है। आपकी इस पूरी वीडियो पे क्या राय है, आपको क्या लगता है कि क्या वाकई भारतीय जनता पार्टी बीजेपी ने हरियाणा में चुनाव में धांधली की है, वोटों की गिनती में धांधली की है, वोटों की चोरी की है? अपने जो भी राय है, अपना जो भी मत है, हमें कमेंट के जरिए जरूर दें। बाकी ऐसी और भी तमाम खबरों के लिए बने रहें पीआरबी के साथ। धन्यवाद।